लंबा कंटेंट नहीं देख पाते तो कोई बात नहीं, BeYourBest clips पे आप सब डिफरेंट पार्ट्स में बिंज वॉच कर पाओगे।
तो ऐसी कौन सी ऐसी चीजें हैं लाइफ में that he does. ही का मतलब है वो लड़का जो आप बनना चाहते हो। बट वो चीजें बताने से पहले मैं आपको सिर्फ इतना क्लियर कर देना चाहता हूँ, कहीं भी पहुँचने के लिए आपको अपनी लाइफ में पर्पस और पैशन तो चाहिए ही। अब मुझे पता है बहुत लोग बोलेंगे भाई हर वीडियो में सेम चीज से स्टार्ट क्यों करते हो, बट यार कोई भी टाइप की टिप्स देने से पहले मुझे ये सच्चाई आपको बार बार याद दिलवानी पड़ेगी कि आपको लाइफ में एक पर्पस चाहिए ही चाहिए। पर्पस ही आपकी लाइफ का बेस सेट करता है और सिर्फ एक पर्पस होने से ही आप दूसरों से स्टैंड आउट कर जाते हो, क्योंकि मैक्सिमम लोगों का लाइफ में कोई पर्पस नहीं होता, ना कोई कुछ विजन्स देख पाता है, ना कोई कुछ गोल्स बना पाता है। तो सिर्फ उतनी प्लानिंग से ही आप लोगों से बहुत ऊपर आ जाते हो। सबसे पहली चीज है he gets one percent better every day. अब वन परसेंट एवरी डे वाला कॉन्सेप्ट आपको अगर आपने एटॉमिक हैबिट्स नाम की बुक पढ़ी है तो पता होगा। इसका सिंपल सा ही मतलब है कि रोज आपको बस इतना सा एफर्ट करना है कि आप कल से वन परसेंट बेटर हो जाओ। उसका आपकी लाइफ पे इतना खतरनाक कंपाउंडिंग इफेक्ट होगा कि ten years down the line आपने जितना रोज का थोड़ा थोड़ा एफर्ट डाला है उस वजह से आप इतने ज्यादा सक्सेसफुल हो जाओगे कि आप इस टाइम पे इमेजिन नहीं कर सकते। और क्योंकि इस टाइम पे इमेजिन नहीं कर सकते इसलिए मैक्सिमम लोगों को इसकी इंपॉर्टेंस ही समझ नहीं आती। बहुत ही बेसिक सा फंडा है, बहुत सारे सक्सेस गुरुज ये सिखाते हैं कि बेसिक मैथ्स की कैलकुलेशन करके आप ये देख लो कि अगर आप one percent better every day हो रहे हो तो वन पॉइंट जीरो वन मतलब कि वन परसेंट बेटर होना, इसको अगर आप थ्री सिक्सटी फाइव डेज से कंपाउंड करोगे मतलब कि एक पूरे साल से, तो आप सोचो आप एक साल के बाद कितने परसेंट बेटर हो जाओगे। और इसका मतलब यह है कि जो इंसान अपने आप को वन परसेंट बेटर बनाने का भी एफर्ट नहीं मार रहा, उससे आप एक साल में कितने गुना बेटर हो गए। और अपने आप को बेटर करने के लिए आपको सिर्फ दो मेन चीजें चाहिए टू स्टार्ट विद। पहला है अपस्किलिंग और दूसरा है कंसिस्टेंट रूटीन्स। भाई ये एक फैक्ट है कि वर्ल्ड बहुत फास्ट चेंज हो रहा है और चाहे कंपनीज हो, चाहे जॉब प्रोफाइल्स हो, चाहे बिजनेसेस हो, चाहे लोग हो, everyone is looking for more, जिसका मतलब है कि एक्सपेक्ट किया जाएगा आपसे कि आपको और ज्यादा आता हो। अब एक बहुत बढ़िया चीज ये है कि आजकल सारे रिसोर्सेज अवेलेबल हैं और most of them are free, तो it is very easy to learn anything new. और दूसरी चीज कंसिस्टेंट रूटीन्स रखना, अपने आप को डिसिप्लिन रखना, उससे आप उस कैटेगरी में आ जाते हो जो इंसान अपने आप पे हमेशा एफर्ट मारता रहता है। और स्पेशली डिसिप्लिन लोगों को देख के बाकी दुनिया बहुत जेलस हो जाती है। मतलब अगर मैं आपको एक पर्सनल एग्जांपल भी दूं तो ऐसे मेरे बहुत सारे एक्वेंटेंसेस हैं या फिर दोस्त हैं जो कि खुद किसी एक चीज में बहुत बढ़िया कर रहे हैं, लेकिन they still envy the discipline I have for the only reason कि उस डिसिप्लिन की वजह से मैं मल्टीपल चीजें कर पाता हूँ। इवन if कोई बिजनेस लेवल पे सेम सक्सेस पे है एज मी, वो इंसान मे बी उतनी वेकेशंस नहीं ले पा रहा जैसे मेरे को वेकेशंस लेने को मिल पाती हैं, and that is only only because of the discipline I have. अब डोंट गेट मी रॉन्ग, मैं ये नहीं कह रहा कि आप डिसिप्लिन बनो सिर्फ दूसरों को जेलस करवाने के लिए, वो सिर्फ एक बाय प्रोडक्ट है। और वैसे भी जब आप ऐसा डिसिप्लिन फॉलो करते हो जो आप बस लोगों को दिखाना चाहते हो कि भाई मैं डिसिप्लिन हूँ, तो वो डिसिप्लिन कभी लास्ट नहीं करता। एक और सीक्रेट मैं बताऊं उन लोगों का जो कि हर दिन अपने आप से वन परसेंट बेटर बन रहे होते हैं, वो ये है कि वो हमेशा कुछ ना कुछ नया बना रहे होते हैं। एंड ट्रस्ट मी, जब आप अपने आप पे काम भी कर रहे होते हो और साथ में हमेशा कुछ नया भी बना रहे होते हो, आपके पास बात करने के लिए भी इतनी सारी चीज़ें हो जाती हैं कि आप एक बोरिंग इंसान हो भी नहीं सकते। एंड बाय द वे, कुछ ना कुछ नया बनाने से मेरा मतलब ये नहीं है कि छोटी मोटी चीज़ें, मेरा मतलब है कि फॉर एग्जांपल आप कॉलेज में हो, बाकी सब कॉलेज स्टूडेंट्स के साथ डेली लाइफ करते हो, लेकिन आप साथ में अपना एक थ्रिफ्ट स्टोर चला रहे हो मे बी, या फिर आप ऑफिस में हो और आपने साथ में ड्रॉप शिपिंग शुरू कर दी या सोशल मीडिया मैनेजमेंट शुरू कर दी।
तो subscribe to BeYourBest Clips and BeYourBest main channel.